नमस्कार, जय हिंद साथियों। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती प्रक्रिया को लेकर। एक बड़ी अपडेट ये है कि मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती प्रक्रिया को लेकर कि पहली याचिका जो है वो आपकी दायर हो चुकी है इंदौर खंडपीठ में। अगली जो है वो आपकी जबलपुर में होगी और उसके बाद ग्वालियर में, इस तरीके से प्रोसेस आगे बढ़ेगी। और दूसरी बात यह है कि काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि सर भर्ती प्रक्रिया को रोकने का प्रयास क्यों? तो भाई रोकने का प्रयास नहीं है ये, ये प्रयास सिर्फ इतना है कि अधिकार सभी का है और न्याय सभी के साथ बराबर होना चाहिए। तो भर्ती प्रक्रिया को रोक लगाने के लिए नहीं, वो न्याय के लिए और जो बात सही है वो सच को साबित करने के लिए ये सारी प्रोसेस चल रही है। तो इन चीज़ों के लिए आप लोग भी सपोर्ट करें। ऐसा नहीं है कि आपका सिलेक्शन हो गया, बहुत अच्छी बात, बहुत बहुत शुभकामनाएं, लेकिन दूसरों का भी देखिए कि जिसका पहले क्वालिफाइड दिखाया, बाद में नॉट क्वालिफाइड दिखाया, तो सोच के देखिए कि अगर आपके साथ ऐसा होता तो आपको कैसा लगता। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप इन चीज़ों में व्यवधान ना करें, सही रहेगा। क्योंकि काफ़ी बच्चों के साथ अन्याय आपके साथ हो गया, आपका अच्छी बात है, आपका तो हो जाएगा, लेकिन भर्ती प्रक्रिया में जो है, जो शक है स्टूडेंट का, अभ्यर्थियों का जो शक है, वो शक तो सामने सरकार को जो है वो साबित करना चाहिए कि वो किस पक्ष में रहता है, ये तो बात की बात है, लेकिन उसको सामने लाना चाहिए। और रही बात रिवाइज रिजल्ट की, तो अगर कुछ भी नहीं है, व्यापम की तरफ से सब कुछ अच्छा है, कोई भी गड़बड़ी नहीं है, तो उनको फुल डिटेल्स के साथ रिजल्ट जो है वो आउट कर देना चाहिए, इतना टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है। और हालांकि पीएचक्यू, पीएचक्यू का मतलब होता है पुलिस हेडक्वार्टर, तो वहां से भी एक कैबिएट जो है उन लोगों ने अपनी दायर की है। अच्छा, कैबिएट क्या होता है? तो कैबिएट शब्द का मतलब ये होता है कि उन लोगों ने कैबी, कैबिएट यानी कि दायर की है कोर्ट में, वो इसलिए कि जब भी अगर कोई हमारे प्रति रिट दायर करता है तो एक मौका उनको भी मिलना चाहिए जवाब देने के लिए। ये मतलब होता है कैबिएट का। आसान से शब्दों में कहें तो कैबिएट का मतलब सिर्फ इतना है कि उन्होंने ये कैबिएट दायर करने का मतलब ये है कि जब भी हमारे खिलाफ कोई कंप्लेंट आती है तो उस कंप्लेंट के खिलाफ हमसे भी पहले परामर्श ली जाए और उसके बारे में हमें जवाब देने का मौका दिया जाए। तो ये कैबिएट ऑलरेडी दायर हो चुकी है, तो इसका मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। तो बस कहना इतना ही था कि आप लोग इन चीज़ों में व्यवधान, ये बिल्कुल भर्ती भर्ती प्रक्रिया को रोकने का वो नहीं है, ये बस अपने हक की मांग है जो कि सभी के लिए बराबर है। तो अपना हक मांगने में कोई बुराई नहीं है। तो सभी लोग निरंतर आगे बढ़ते रहिए। पहली रिट जो है वो कोर्ट में दायर हो चुकी है इंदौर खंडपीठ में, अगली जबलपुर और उससे अगली ग्वालियर। और जो आपकी रिट दायर का जो नंबर है वो आपका है जीरो बयासी चालीस। तो ये जो है रिट इंदौर खंडपीठ का है, तो ऑलरेडी दायर हो चुकी है। अगला नंबर हम बता ही चुके हैं। तो आप लोग भी बिल्कुल साथ रहिए, सपोर्ट करिए और जो भी होगा अच्छा होगा। बस ध्यान ये रखना है कि जो भी हमें।